सतलू यमना लिंक नहर विवाद पर आज हरियाना और पंजाब के मुख्य मंत्रियों के बीच बैठक होगी शाम चार बजे होने वाली इस बैठक की अध्यक्ष्टा केंद्रिय मंत्री गजेंद्र सिंग शिकावत करेंगी पंजाब और हरियाना के बीच दशको पुराना सतलू यमना लिंक विवाद समय के साथ साथ गहराता ही जा रहा है सुप्रीम कोट ने भी समय समय पर नहर से जुड़े मुद्दे को सौव हादर पूर्ण धंग से हल करने की बात कही है हाल ही में सुप्रीम कोट ने सतलू यमना नहर विवाद पर पंजाब सरकार को कड़ी फटकार लगाई है सुप्रीम कोट ने कहा कि इस मुद्दे पर राजनीती नहीं होनी चाहिए पंजाब सरकार को साकारात्मक रुख दिखाना चाहिए इसे लेकर रिपोर्ट भी मांगी गई है कोट ने केंदी सरकार से कहा कि वो पंजाब के हिस्से में आने वारी परियोजना के लिए आवंडिज जमीन का सर्वे करें ताकि ये सुनशित किया जा सके कि भूमी सनरक्षित है आज शाम चार बजे आयोजित होने वाली बैठक की अध्यक्षता केंदी जल्ज शक्तीमंतरी गजेनी सिंग्शेखावत करेंगे दोनों राज्यो के मुख्य मंतरियों के बिच इस विवात को लेकर ये तीसरी बैठक है इससे पहले दोनों मुख्यमंद्रियों के भी 14 अक्टूबर 2022 को और 4 जनवरी 2023 को बैठक हुई थी, दोनों ही वेट के बेन नतीजा रही थी